Next question. Question says a particle is found to be at rest when seen from a frame S1 and moving with a constant velocity when seen from another, uh, frame S2. Mark out the possible option. हमें बताना है इन चार में से कौन-कौन से सही हो सकते हैं। पहला है बोथ फ्रेम्स आर inertial, दूसरा है both frames are non inertial, तीसरा है S1 inertial, S2 non inertial, S1 non inertial, S1 inertial. Now इसको एनालाइज करते हैं सिचुएशन को। सो सिनेरियो ये है कि ये आपका मान लीजिए कोई एक पार्टिकल या एक ब्लॉक है, जब हमने इसको इस फ्रेम से देखा, let's call this frame S1, ये आपका फ्रेम S1 है, इससे जब हमने यहाँ ऑब्जर्व किया तो हमें दिखा है कि ये रेस्ट पे है। दूसरा एक आपका फ्रेम है S2, इससे जब हमने ऑब्जर्व किया तो ये पार्टिकल आपका कांस्टेंट वेलोसिटी से ऐसे जा रहा है, ठीक है। सो ये आपका सिनेरियो है कि ये आपका फ्रेम, यहाँ से जब हमने देखा तो रेस्ट पे है, यहाँ से हमने देखा तो इस पार्टिकल की वेलोसिटी हमें कांस्टेंट वेलोसिटी दिखी। ना उस केस में ये पॉसिबल है कि दोनों आपके S1 and S2 they are at rest. ये पॉसिबल है कि ये ट्रेन है और ये ट्रेन है, इस डब्बे से आपने इसको देखा, दोनों, अ, रेस्ट पे हैं। या फिर ये पॉसिबल है कि S1 एंड S2 दोनों हैं, अ, जो ये दोनों हैं ये आपके, अ, जो अपना ऑप्शन बी है, दोनों ही आपके नॉन inertial फ्रेम है। विच मीन्स कि अगर इसका एक्सेलरेशन ए है तो इसका भी एक्सेलरेशन ए है। तो इसने जब इसको देखा तो ऑफकोर्स इसको रेस्ट पे देखा, इसने इसे देखा, क्योंकि दोनों का एक्सेलरेशन ए है तो ग्राउंड फ्रेम से जब हम देख रहे हैं तो ये भी आगे मूव कर रहा है ए एक्सेलरेशन से, ये भी आपका मूव कर रहा है ए एक्सेलरेशन से, तो ग्राउंड फ्रेम से आपके दोनों ही नॉन inertial हैं, तो आपके ऑप्शन ए और बी दोनों सही हो गए ना। ऑप्शन सी और डी अगर देखेंगे कि एक inertial है दूसरा नॉन inertial है, तो हम ये सिचुएशन सेटिस्फाई नहीं कर पाएंगे। तो इसका मतलब है कि option A and B are the correct choices.